क्रैकडाउन करके एक सीरीज है ये jio cinema पर, तो चलो उसके बारे में थोड़ी बात कर लेते हैं। jio cinema ने एक तरकीब अपनाई है जहां पर वो हर दिन एक नया एपिसोड पब्लिश करेगा और 31 मई को क्रैकडाउन का सीजन टू का आखिरी एपिसोड आ चुका है। अगर फर्स्ट सीजन आप लोगों ने नहीं देखा है तो मैं ब्रीफ में थोड़ा आप लोगों को बता देता हूँ कि क्या हुआ था। एक रॉ की एजेंसी है जिसको टेररिस्ट को पकड़ना है। टीम में सबसे पहले है आरपी, जो कि मेरा सबसे फेवरेट कैरेक्टर है। वो बंदे का दिमाग, एक्शन सीन सब कुछ एकदम बेहतरीन है। दूसरे नंबर पर है यहाँ पर जोरावर, जिसको स्टार्टिंग में तो सब नफरत करेंगे पर धीरे धीरे उसको लोग पसंद भी करने लगेंगे। दिव्या करके एक लेडी है जो कि आम जिंदगी जीती है पर उसके चेहरे की वजह से आरपी उससे मदद मांगता है। ओवरऑल फर्स्ट सीजन में एक टेररिस्ट को पकड़ना है जहां पर दिव्या की मदद चाहिए। फर्स्ट सीजन के लास्ट एपिसोड की बात करें तो यहाँ पर plane hi-jack हो जाता है और उसके पीछे एक बड़े टेररिस्ट का हाथ है। सेकंड सीजन के फर्स्ट एपिसोड की बात करें तो यहाँ पर दिव्या, जोरावर और आरपी तीनों लगे पड़े हैं hi-jack plane को ढूंढने में। अवंतिका राव करके एक कैरेक्टर इंट्रोड्यूस किया जाता है जहां पर वो एक्स रॉ चीफ अश्विनी राव की जगह ले लेती है। थोड़ा बहुत इन्वेस्टिगेशन करके उन लोगों को मौसम मसूद की इन्फॉर्मेशन मिलती है और फिर टॉम एंड जेरी का खेल शुरू होता है। फर्स्ट सीजन का कंटिन्यूएशन है यहाँ पर, तो जोरावर साहब लगे पड़े हैं यहाँ पर गरिमा का सच ढूंढने के लिए, क्योंकि उसको कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि उसकी गलती है। इस बार राइटिंग बहुत तगड़ी है और यहाँ पर नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट तक की बात है। इस सीरीज में आप लोगों को थ्रिल और टेंशन दोनों देखने को मिलने वाला है और एंड में एक के बाद एक सस्पेंस रिवील होने वाला है जो कि आपको शॉक में डाल देंगे। पहले एपिसोड से लेकर एट्थ एपिसोड तक यहाँ पर एक भी ऐसा मोमेंट नहीं है जो आपको बोर करेगा। साकिब सलीम की एक्टिंग यहाँ पर बहुत ही बेहतरीन है। लास्ट में हम लोगों को रेस थ्री में दिखे थे जहाँ पर वो सलमान भाई के साथ काम कर रहे थे। इस बार वो खुद लीड रोल में है और उनकी ये सीरीज काफी प्रचलित भी है। यहाँ पर आप लोगों को रॉ और आईएसएस भी एक साथ काम करती हुई नजर में आएगी, जहां पर आप लोगों को दो मूवीज भी याद दिला देगी जो कि नाम है एक था टाइगर और टाइगर जिंदा है। ओवरऑल सीरीज इंटरेस्टिंग है और सस्पेंस से भरी पड़ी है। सीरीज में थोड़ी गालियां वगैरह है तो संभाल कर देखना, बाकी आप लोग समझदार हो। अगर आप लोगों को स्पाई, रॉ, मर्डर, क्राइम वगैरह सीरीज में इंटरेस्टेड है तो ये सीरीज आपके लिए बिल्कुल बनी है। मैं चाहूंगा कि आप लोग ये सीरीज स्ट्रीम करें और jio cinema पर है तो बिल्कुल फ्री भी है। तो चलो यार, यही था मेरा आज का रिव्यू crackdown season 2 के ऊपर। तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कि आप लोगों ने ये सीरीज देखी है या नहीं। तो चलो यार, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।